से किस प्रकार मुक्ति पाते हैं और हम करते हैं उसके दुष्प्रभाव क्या क्या हो सकते हैं में। तो आज हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए जानते हैं कि आप शराब या अन्य प्रकार का नशा किस प्रकार छोड़ सकते हैं। नशा हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है, ये सब आप जानते ही हैं, लेकिन फिर भी आप नशे का प्रयोग करते हैं। जो नशा होता है उस आप करते हैं, लेकिन आप इसे छोड़ दीजिए, आप भी खुश रहें और आपके जो परिवार वाले हैं वो भी खुश रहें। तो नशा आप करें, क्योंकि जो हमारे भारत में औषधि और वो है, क्योंकि हमारे भारत में हर महीने हर महीने या हर साल बहुत ज़्यादा मृत्यु होती है और मृत्यु का कारण है नशा। नशे के कारण हमारे भारत में बहुत ज़्यादा मृत्यु हो रही है। तो आज हम जानेंगे कि आप किस प्रकार कम कर सकते हैं और किस प्रकार आप नशा छोड़ सकते हैं। तो इसी वीडियो में मैं आज आपको ये नुस्खा बताने वाली हूँ कि आप बिल्कुल नशा किस प्रकार छोड़ सकते हैं और नशे से किस प्रकार आप निजात प्राप्त करा सकते हैं। तो आइए जानते हैं आपको इसके लिए क्या-क्या चाहिए और आपको इसके लिए क्या करना है। तो आपको चाहिए गेंदा होता है जो हमारा, उसका फूल आपको चाहिए। उसके बाद में दूसरा है जो तुलसी के पत्ते हमारे होते हैं, तुलसी के पत्ते हमारे लिए होते हैं, उनका प्रयोग आपको करना है। तुलसी के पत्ते हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होते हैं। तो तुलसी के पत्ते आपको इसमें यूज़ में आने आएंगे। तुलसी के पत्ते का आप प्रयोग कीजिए कि तुलसी के पत्ते हमारे लिए बहुत ज़्यादा, तुलसी हमारे लिए बहुत ज़्यादा औषधीय साबित होती है, आप सब जानते हैं। जो तुलसी का आप लेना है। उसके बाद में जो हमारा होता है, क्या होता है, नींबू के पत्तियाँ आपको लेनी है। नींबू की पत्तियों के बाद में आप हमारा नींबू की पत्तियाँ, उसके बाद में आपको लेना है हल्दी। जो हल्दी हमारी होती है खेत में से मिल मतलब अच्छी स्वस्थ हल्दी है, आप पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद में ये कच्चा आम, कच्चे आम का बहुत ज़्यादा आप उपयोग करते हैं। कच्चे आम का सीज़न है तो कच्चे आम तो आपके यहाँ होंगे ही। उसके बाद में गार्लिक यानी लहसुन आपके यहाँ होगी, लहसुन का भी प्रयोग हम इसमें कर रहे हैं। और ये है अजवाइन के पत्ते, अजवाइन के पत्ते भी हम, आप अजवाइन भी ले सकते हैं, लेकिन अजवाइन के पत्ते बहुत ज़्यादा, अजवाइन से बहुत ज़्यादा बेहतरीन होते हैं, तो अजवाइन आप उसमें ले सकते हैं। तो आपको इन सबका करना क्या है, पहले आप इन सबके छोटे-छोटे टुकड़े करके इन्हें सुखा लीजिए, फिर इनका अच्छे से मिक्सी में पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद में इसका सेवन आप खाना खाने के बाद, खाना खाने के पहले नहीं, खाना खाने के बाद हर रोज़ एक एक चम्मच इसका प्रयोग कीजिए। इससे बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा और आप जो भी नशा करते हैं उसे छोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा आपको ये सहायता करेगा और बहुत ज़्यादा आपको इसे प्रेरित करना है। आपको जितने भी लोग यहाँ पर आप जानते हैं जो भी नशे का सेवन करते हैं, उन्हें प्लीज़ आप ये वीडियो दिखाइए, उन्हें आप ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि वो भी नशा छोड़ सकें। तो I hope मेरी वीडियो आपको पसंद आई।